नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज क्लास नंबर टू है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं उनके एग्जाम में यानी कि सेशन 2021 और 22 के सेशन में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं उसके बारे में बात करेंगे। यानी कि पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हुए क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ इस वीडियो में, ठीक है। हो सकता है आपके एग्जाम में इस बार यानी सेशन 2021-22 में हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाए उस सारे क्वेश्चन, ठीक है। क्योंकि कई बार मैंने देखा कि कई बार पिछले साल में रिपीट हुए क्वेश्चन अगले नेक्स्ट ईयर में पूछ ही लिए जाते हैं, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आना ही आना है, सारी की गारंटी तो मैं नहीं ले सकता हूँ, लेकिन कुछ ना क्वेश्चन जरूर आएंगे इस वीडियो के माध्यम से जो मैं क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे। साथ साथ मैं आपको जानकारी दे दूं कि दोस्तों कल की क्लास जिन छात्रों ने अटेंड नहीं की है वो जाके क्लास अटेंड कर ले। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही अच्छी बात उसमें मैंने बताई है जो कि आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट। कल वाली वीडियो जरूर देखिएगा। आज है सेकेंड क्लास, इस वीडियो में भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं। और साथ साथ मैं आपको बता दूं सभी यूनिवर्सिटी के छात्र और सभी कॉलेज के छात्र के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है, लगभग जो भी बीए के छात्र हैं उन तो इसको लिए ही होंगे, ठीक है, ये सब्जेक्ट, ठीक है। और मैं आपको ये भी जानकारी के लिए बता दूं कि आप मत सोचिएगा कि सर इस सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर नहीं प्रोवाइड करेंगे, तो मैं सभी सब्जेक्टों का मॉडल क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करूंगा, चाहे बीए के हो, चाहे बीएससी को, चाहे बीकॉम को। कोशिश मेरी यही है, ठीक है। But per day day by day by video आएगी, उसी के अकॉर्डिंग मैं डिसाइड कर पाऊंगा कि आप सभी को जो आ, मॉडल क्वेश्चन है या फिर मॉडल पेपर है वो मैं प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। चलिए बिना देरी के बढ़ते हैं और टॉप लेवल के क्वेश्चन देखते हैं जो कि आज की इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किए। नेक्स्ट वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट और भी अदर सब्जेक्ट से मॉडल पेपर आ सकता है यानी मॉडल क्वेश्चन, तो उसके बारे में बात करेंगे। चलिए पहले देखते हैं आज की इस सीरीज को, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए इस वीडियो में। पहला क्वेश्चन जो मैंने रखा है हिंदी वाले छात्र के लिए इंपॉर्टेंट, जो भी हिंदी के छात्र हैं, ठीक है, बीए के, उनके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर लिखा गया पहला क्वेश्चन, हो सकता है बहुत सारी यूनिवर्सिटी में ओएमआर सीट पे एग्जाम हो रहे हैं पिछले दो तीन साल, दो तीन क्यों तीन चार साल से, तीन चार साल से लगातार ओएमआर सीट पे परीक्षाएँ हो रही हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं, ठीक है, उनके एग्जाम में। बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी भी जहाँ पर ऑब्जेक्टिव यानी लिखित परीक्षाएं हो रही हैं, लेकिन मैं बात करूंगा जहां पर ऑब्जेक्टिव एग्जाम होते हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन मैंने रखा है कि बिहारी कैसे कवि थे, ऑप्शन मिल जाएगा रसिक, बी नंबर भक्त भाव, सी नंबर दास के भाव, डी नंबर है मधुर भाव, यानी बिहार कैसे कवि थे। तो ऑप्शन इस तरह के आपको मिल जाएंगे। तो बिना देरी के इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, रसिक। बिहारी जी रसिक प्रकार के कवि थे। ओके, ध्यान से समझिएगा, मैं इस पर टिक कर देता हूँ। ओके, ए पे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको लगे उससे आप लोग नोट डाउन या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन इंक्लूड किया है मैंने, बिहारी जी के गांव का क्या नाम था। इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों नॉर्मली आपको लगते हैं, बट इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछ ही ले दिए जाते हैं, ठीक है। बिहारी जी से संबंधित इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं वो आपके एग्जाम में तीन से चार नंबर के पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो ध्यान समझिएगा। बिहारी जी के गाँव का क्या नाम था, ऑप्शन मिल जाएगा राजापुर, ननकाना, सी नंबर सोरो और डी नंबर है बसुआ गोविंदपुर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, बिहारी जी के जो गांव का नाम था वो था बसुआ गोविंदपुर, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ओके, चलिए बढ़ते हैं अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किया है, वो है बिहारी जी के काव्य का मुख्य रस क्या है? बिहारी जी के काव्य का मुख्य रस क्या है? नंबर एक करुण, बी नंबर शांत, सी नंबर श्रृंगार और डी नंबर में से कोई नहीं। तो बिहारी जी के काव्य का मुख्य जो रस है वो मैं आपको बता दूं वो है श्रृंगार, ठीक है, श्रृंगार रस। बिहारी जी ने श्रृंगार रस को काफ़ी ज़्यादा उपाधि दी है, या फिर आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इसके बारे में उन्होंने विख्यात जानकारी दी और इसके बारे में ज़्यादा रचना रची है, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, सी नंबर यानी श्रृंगार, श्रृंगार रस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से रीत सिद्धि कवि कौन है? तो ऑप्शन मिल जाएंगे घनानंद, बिहारी, देव, पद्माकर। मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि बिहारी जी को री रीत सिद्ध कवि भी माना जाता है या फिर कहा जाता है। तो आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बिहारी जी क्या रीत सिद्ध कवि थे या फिर बिहारी जी को आ, कौन से कवि के नाम से जाना जाता है और भी, ठीक है। तो वहाँ पर आपका घुमा फिरा के क्वेश्चन जो होगा उसका आंसर एक ही होगा, बिहारी से संबंध होगा रीत सिद्ध से, ठीक है। बिहारी का, बिहारी जी से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछा जाए और वहाँ पर रीत सिद्ध लिखा रहे तो जान जाइएगा कि वो सिर्फ बिहारी जी से संबंधित है, ठीक। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिहारी जी, ठीक है। और आपकी जानकारी के लिए मैं ये भी बता दूं कि रीत वहाँ पर क्या लिखा था, रीति सिद्ध, ठीक है। तो रीत सिद्ध का से थोड़ा मतलब आप लोग अर्थ निकाल लीजिएगा, क्योंकि जो बिहारी जी हैं वो रीत काल के कवि भी हैं, ठीक है। आगे क्वेश्चन आपको मिलेगा इसका। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है बिहारी का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन मिल जाएगा काशी, बिहार, ग्वालियर, डी नंबर मध्य प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो होगा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ध्यान दीजिएगा बिहारी का जन्म हुआ था वो ग्वालियर में हुआ था, ग्वालियर मध्य प्रदेश में, ओके। देखो यहाँ पर बताया जा रहा है कहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाए काशी, बिहार, ग्वालियर, मध्य प्रदेश। तो आप यहाँ पे सिलेक्ट करिएगा ग्वालियर, ठीक है। अगले क्वेश्चन, जबकि ग्वालियर आप सभी को मालूम है कहाँ आता है अच्छी तरह पे, तो आप लोग ग्वालियर से सिलेक्ट करिएगा जहाँ पर दो ऑप्शन रहेंगे, ओके। अगला ऑप्शन है कि बिहारी ने किसका शिष्यत्व स्वीकार किया था? नरिहर दास का, रैदास का, रहीम का, नामदेव का। यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन का मतलब ये भी आप कह सकते हैं कि बिहारी जी के जो गुरु थे, ठीक है, वो कौन थे, या फिर आप कह सकते हैं कि बिहारी जी किसके शिष्य थे। ऑप्शन मिल जाएगा नरिहर दास का, रैदास का, रहीम का और नामदेव का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, बिहारी जी ने नरिहर दास का शिष्यत्व स्वीकार किया था, ओके। राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ओके। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन इंक्लूड हुए कि बिहारी का जन्म कब हुआ था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे संवत बारह सौ बीस और ऑप्शन अगला मिल जाएगा सोलह सौ बावन और अगला ऑप्शन है पंद्रह सौ और पंद्रह सौ चालीस। अब मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं क्योंकि बहुत सारी जगह मैंने देखा है कि वहाँ पर बिहारी जी का जन्म जो है वो बताया जा रहा है सोलह सौ बावन, ठीक है। इसका क्वेश्चन का राइट आंसर ये बताया जा रहा है, लेकिन अभी भी इसमें कुछ संदेह ये है, संदेह है तो सोलह सौ बावन ना करके आप लोग यहाँ पर अगर ऑप्शन आप लोगों को अगर इस इस तरह के ऑप्शन मिल जाए कि सोलह सौ बीस आ जाए, सॉरी बारह सौ बीस, सोलह सौ बावन, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ चालीस। अगर इस तरह के सेम ऑप्शन आपके एग्जाम में आ रहे हैं क्वेश्चन पेपर में तो आप लोग वहाँ पर सोलह सौ बावन सेलेक्ट करिएगा। अदरवाइज मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे कि बिहारी लाल जी का जन्म किस सन में हुआ था, ठीक है, तो वहाँ पर आपको आंसर मिलेगा, ठीक है, पंद्रह सौ पंचानवे। वहाँ पर आपको आंसर मिलेगा कि जैसे आप सर्च करेंगे बिहारी का जन्म कब हुआ था, वहाँ पर ऐसे लिख के आएगा पंद्रह सौ पंचानवे, क्योंकि ये जो जानकारी है पंद्रह सौ पंचानवे की वो विकिपीडिया के अनुसार बताई जा रही है, तो ज़्यादातर इंटरनेट पे इसी यही आंसर मिलेगा। तो अगर इसमें अगर उन्नीस सौ सॉरी पंद्रह सौ पंचानबे ऑप्शन होता तो हम पंद्रह सौ पंचानबे को सिलेक्ट करते, ये ध्यान रखिएगा। बिहारी जी का जन्म जो है वो पंद्रह सौ पंचानबे में हुआ था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी के गुरु नरिहर दास कहाँ रहते थे? जो गुरु थे बिहारी जी के, उन कहाँ रहते थे? ऑप्शन मिल जाएगा बनारस, कन्नौज, मथुरा और ओरछा। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिहारी जी के जो गुरु थे नरिहर दास जी, वो ओरछा में रहते थे। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। ओके, अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन इंक्लूडेड है इसमें बिहारी, यहाँ पर थोड़ा मिस राइट हुआ है, यानी कि टाइप करने में थोड़ा मिस हुआ है, तो यहाँ पर इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ कि बिहारी जी ए, बिहारी जी सन सोलह सौ बासठ में किस राजा के यहाँ अपनी व्रत लेने गए? तो यहाँ पर राजा लिख गया तो राजा, मैंने आपको पहले ही वीडियो में बता रखा था कुछ वर्ड इसमें मिस टाइप हो सकते हैं, उसके लिए आप लोग इग्नोर कर दीजिएगा। मैं उसके लिए अगर जानकारी रहेगी, अगर मुझे लगता है कि यहाँ पर मिस हुआ है तो मैं आपको जानकारी दे दूंगा कि यहाँ पर ये होगा। अगर अदरवाइज ना ध्यान पर दे पाऊँ तो आप लोग समझ जाइएगा कि लिखा सही है लेकिन सर थोड़ा भूल गए होंगे। ओके, और लिखा यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा मान सिंह, गोविंद सिंह और जय सिंह और डी नंबर है अकबर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जय सिंह, ठीक है, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो है नहीं पराग नहीं मधुर मधु पंक्ति किस कब की है? नहीं पराग नहीं मधु मधुर मधु पंक्ति किस कब की है? ऑप्शन मिल जाएगा तुलसीदास, कबीरदास, बिहारी लाल, डी रहीमदास। इसका आंसर आप सभी को पूरी तरह मालूम है, मैं आपको बता दूं, आप सभी को मालूम है कि इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, बिहारी लाल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उस राजा का क्या नाम था जो नरिहर दास जी के दर्शन करने के लिए वृंदावन आया और बिहारी को अपने साथ ले गया? यानी कि उस राजा का क्या नाम है जो नरिहर दास जी के दर्शन के लिए आया लेकिन वृंदावन आया और बिहारी जी को अपने साथ ले गया था? अकबर, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, शाहजहां जी ने बिहारी जी को, बिहारी जी, बिहारी यानी कि शाहजहां जो थे बिहारी जी को अपने साथ ले गए थे। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी सतसई पर किसका प्रभाव नहीं है? ऑप्शन मिल जाएगा अमृत शतक का, गीत गोविंद का, आर्या सप्तशती का, गाथा सप्तशती का। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर गीत गोविंद, यानी कि बी नंबर ऑप्शन नंबर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ध्यान से समझ लीजिएगा। बिहारी सतसई पर किसका प्रभाव नहीं था, वो है गीत गोविंद का। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न निम्न में या फिर निम्नलिखित में से कौन सा कवि ससुराल में रहता था? ऑप्शन मिल जाएगा पद्माकर, बिहारी, देव, रसलीन। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका, मैंने देखा भी है कि मॉडल पेपर में पिछले कई सालों में मैंने देखा था, तो वहाँ पर ऑप्शन ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिहारी जी। बिहारी जी ससुराल में ही रहते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं? बिहारी सतसई में कितने दोहे? आप सभी को मालूम कि बिहारी सतसई क्या है, सबसे प्रसिद्ध इनकी कृति है, जो भी आप कह सकते हैं रचना है, ठीक है। ऑप्शन मिल जाएंगे अट्ठारह सॉरी आठ सौ अस्सी, बी नंबर है चार सौ पचास, सात सौ तेरह और डी नंबर है दो सौ। तो बिहारी सतसई में जो दोहों की संख्या थी, यानी कि दोहा जो थे उनकी जो संख्या थी वो थी सात सौ तेरह, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है और आपके एग्जाम में आ भी सकता है, तो बहुत ही टॉप लेवल का ये क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी सतसई किस वर्ग में, बिहारी सतसई किस वर्ग में आता है या फिर आते हैं, सॉरी इसमें टाइप करने में थोड़ा मिस हो जाता तो आप लोग समझ जाइएगा किस वर्ग में आता है। ऑप्शन मिल जाएगा महाकाव्य में, चंपू में, मुक्तक काव्य में, इनमें से कोई नहीं। तो जो बिहारी सतसई है, ठीक है, वो आ, आती है मुक्तक काव्य में, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। ध्यान दीजिएगा बिहारी सतसई हुए वो मुक्तक काव्य वर्ग में आती है, ठीक है, या फिर आता है। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी को एक दोहा लिखने पर राजा जयसिंह से कितनी असरफियाँ मिलती थी? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खासकर है, तो ऑप्शन मिल जाएगा पाँच दस एक सात। तो बिहारी जी को एक दोहा लिखने पर राजा जयसिंह के यहाँ पे एक असरफियाँ मिलती थी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी विशेषता बिहारी के काव्य में नहीं थी? राष्ट्रीय भावना, नायिका का वर्णन, चमत्कार, श्रृंगार प्रधानता। निम्न विशेषता यानी कि जो बिहारी जी के काव्य थे, ठीक है, उसमें जो विशेषता नहीं थी, जिसके बारे में विशेष यानी कि ध्यान नहीं दिया या फिर जिसके बारे में विशेषता नहीं बताई, ज़्यादा अधिक जानकारी नहीं बताई है, वो है राष्ट्रीय भावना। इसके बारे में इन्होंने ज़्यादा चर्चा नहीं की है, इसलिए इनकी विशेषता में राष्ट्रीय भावना नहीं थी। नायिका का वर्णन, चमत्कार, श्रृंगार प्रधानता, ये सब थे। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी ने कितने ग्रंथों की रचना की? ऑप्शन है कि पाँच, बी नंबर है दो, सी नंबर है आठ और डी नंबर है एक। बिहारी ने जो ग्रंथों, हालांकि इनकी जो रचनाएं हैं, जिनके जो महाकाव्य हैं, जो इनकी कृतियां हैं, उनकी बात या फिर उनके दोहों की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम सिर्फ ग्रंथों की बात कर रहे हैं। बिहारी ने कितने ग्रंथों की रचना की है, जहाँ तक मुझे जानकारी है, मुझे जहाँ तक मैंने नॉलेज लिया है, वहाँ तक मुझे जानकारी है कि जो बिहारी जी के जो ग्रंथों की संख्या वो एक है, ठीक है। अगर आपको इसके बारे में अधिक जानकारी तो कमेंट में बताइएगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। मेरे अकॉर्डिंग तो डी नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, एक, ठीक है, एक ग्रंथों की रचना की है, ठीक है, ग्रंथ में। हालांकि इनकी कृति और दोहे और जो भी रचनाएं और बहुत सारी हैं, लेकिन यहाँ पर ग्रंथ की बात हुई थी। अगला क्वेश्चन है कि किसके लिए कहा जाता है कि इन्होंने गागर में इन्होंने गागर में सागर भर दिया। ये बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है, भी एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ, तो ध्यान दीजिएगा। आपसे मिल जाएगा देव सेनापति रसलीन बिहारी, तो ये कहा गया है बिहारी जी के लिए, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D number. Okay, right answer B number. अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन इंक्लूडेड है इसमें, बिहारी किस काल की कवि थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में कई बार पिछले साल में पूछा भी गया है, हो सकता है इस बार भी आ जाए। तो बिहारी जी किस काल के कवि थे? I hope बहुत सारे छात्रों को इसका राइट आंसर मालूम होगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। छायावाद, आधुनिक काल, भक्ति काल, राइट आंसर हो जाएगा रीत काल। बिहारी जी रीत काल के कवि थे या हैं, ऐसे थोड़े बहुत आपके एग्जाम में भी वहाँ पर क्वेश्चन पूछ ले गए कि किस काल के कवि हैं, तो आप मैं सोचिएगा कि इस समय प्रेजेंट की बात हो रही है, क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ लिए जाते हैं, तो आप ये मत समझिए कि प्रेजेंट की बात हो रही है, तो आप समझ लीजिएगा कि हाँ बिहारी जी किस काल के कवि थे, तो क्वेश्चन का राइट आंसर रीत काल हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में मैंने पूरे बिहारी जी से संबंधित 20 क्वेश्चन इंक्लूड किया था, हालांकि इनसे संबंधित और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं। जब आप सभी के एग्जाम नज़दीक आ जाएंगे, लगभग एक महीने या फिर आ, उससे कम रह जाएंगे यानी कि, तो मैं आप सभी के लिए जो भी बिहारी यानी किसी भी कवि से संबंधित जितने भी टॉप क्वेश्चन बनेंगे वो मैं सारे आपको प्रोवाइड करूंगा। लेकिन अभी बहुत सारे छात्र इस सीरीज़ से या फिर आप कह सकते हैं इस क्लास से ज्वाइन नहीं हुए, तो उनको आधी अधूरी जानकारी मिलेगी, इसलिए मैं अभी सारी क्वेश्चन इंक्लूड नहीं कर रहा हूं। अगर आप लोग कहेंगे तो और भी क्वेश्चन इंक्लूड करूंगा। और मुझे लगता है कि अगर मैं सभी कवि से संबंधित 50-50 क्वेश्चन बता दूंगा तो आप सभी के जो हिंदी फर्स्ट पेपर है वो क्लियर हो जाएगा 100%। ओके, आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछिएगा। किस सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए, अगर आप किस यूनिवर्सिटी के छात्र कुछ पूछना है तो बेशक कमेंट करिएगा, हम रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। और आप हमारे Telegram Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।